साथियों, भारत के समाज की विकास यात्रा हजारों वर्षों की है तमाम चुनवतियों के बावजूद भारती समाज ने निरंतर प्रगति की है निरंतरता बनाए रखी है हमारे समाज में नैतिक ताके प्रति आहग्रह और सांस्कृतिक परंपराय बहुत सम्रुद्ध है हमारे समाज की सबसे बड़ी विशेश्ता ये है कि वो प्रगति के पर बढ़ते हुए खुद में आंतरीक सुधार भी करता चलता है हमारा समाज अप्रासंगीक हो चुके काईदे कानूनों कुरुतियों रिवाजों उसको हटा देता है फैक देता है वरना हमने ये भी देखा है कि कोई भी परंपरा हो जब वो रूड़ी बन जाती है तो समाज पर वो एक बोज बन जाती है और समाज इस बोजते तले दब जाता है इसलिए हर व्यवस्ता में निरंतर सुधार एक अपरिहार्य आवशक्ता होती है आपने सुना होगा मैं अक्सर कहता हूँ कि देश के लोगों को सरकार का अभाव भी नहीं लगना चाहिए और देश के लोगों को सरकार का दबाव भी महसुस नहीं होना चाहिए सरकार का दबाव जिन्द भी बातों से बनता है उसमें अनावश्यक कानूनों की भी बहुत बड़ी भूमिका रही है बीते आठ वर्षों में भारत के नागरिकों से सरकार का दबाव हटाने पर हमारा विशेश जोड रहा है आप भी जानते हैं कि देश ने डेड़ हजार से ज़्यादा पुराने और अप्रासंगे कानूनों को रद कर दिया है इनमेंसे अनेक कानून तो गुलामी के समय से चले आ रहे हैं इनोवेशन और इज अब लिविंग के रास्ते से कानूनी अर्चनों को हटाने के लिए 32,000 से ज़्यादा कम्प्लाइंसीज भी कम किये गए हैं ये बदलाव जनता की सुविधा के लिए हैं और समय के हिसाब से भी बहुत जरूरी है गाजीपूर की शाहर ता होटल ग्राइंड पैलेस शादी हो, इंगेजमेंट हो, बड़े पार्टी, मैरिज एनवर्स्री या किट्टी पार्टी या हो कोई मीटी आपके पार्टी में भर दे जान अत्याधुनिक सुक्सुधाओं के साथ की तीन बेंकिट हो, लजीज वेंजन से संपत, शानदार रेस्टूरेंट आपके पार्टी में चार चान लगाने के लिए बड़ा सा लॉन और पार्किंग की सुईधा जरूर पदा रिए था होटल ग्रैंड पैलेस चुंगी हीरो एजनसी के सामने लंका गाजिक का